हेलो फ्रेंड्स, मैं नौरतराम लोरोली और मेरे YouTube channel Ambedkarite People's Voice के साथ एक बार मैं आज फिर हाजिर हूं आपका नए वीडियो के साथ। दरअसल देश के अंदर कल शाम छह बजे के बाद एक नया हाई वोल्टेज ड्रामा है पूरे देश के अंदर चल रहा है और कलकत्ता के अंदर इस वक्त इमरजेंसी जैसे हालात हो चुके हैं। दरअसल ऐसा क्यों हुआ, किस कारण हुआ, इसकी हम पूरी डिटेल से आपसे बातचीत करते हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आगे विस्तार से ये भी बताएंगे कि अभी तक इस धरने प्रदर्शन को किस किस का साथ मिल चुका है और किस व्यक्ति ने ममता बनर्जी के सपोर्ट में क्या कहा है। दरअसल आपको एक बताते हैं कि ममता बनर्जी के पूर्व कार्यकाल में, पिछले कार्यकाल के दौरान एक शारदा चिटफंड स्कैम या घोटाला के नाम से एक कोई घोटाला हुआ था, जिसके जो मुख्य आरोपी बनाए गए थे उनमें मुकुल रॉय, जो वर्तमान में बीजेपी के सांसद हो चुके हैं, उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली थी 2014 के अंदर और वो बीजेपी में शामिल हो चुके थे और इनके साथ एक और सांसद थे। लेकिन कल शाम को जैसे ही सीबीआई के पांच अफसर और उनके ड्राइवर के साथ कोलकाता के पुलिस कमिश्नर राजीव कुमार के घर पहुंचे तो ममता बनर्जी को जैसे ही इस चीज की खबर पड़ी तो वो भी उनके घर पहुंची और उन्होंने सीबीआई के पांच के पांच अफसरों को है वो गिरफ्तार करवा दिया। दरअसल इस मामले के अंदर सीबीआई की ये पहली बार ऐसा कोई मामला हुआ होगा कि सीबीआई जिस राज्य में जाती है और उनके पांच अफसरों को वहां कार्रवाई करने के मामले में है वो गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन हमको आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से आपको सीबीआई कुछ ज्यादा सक्रिय नजर नहीं आ रही। जैसे ही गठबंधन की बात सामने आई, अखिलेश यादव के ऊपर शिकंजा कसा गया, उनसे भी पूछताछ की गई। कुछ दिन बीते नहीं कि बसपा सुप्रीमो मायावती पर भी पूछताछ शुरू हुई, उनके मामले में भी आ, कई मामले उनसे सुनवाई शुरू हो गई और अब नंबर आया ममता बनर्जी का। इस देश की राजनीति में कांग्रेस और बीजेपी के बाद में अगर कोई धुरी नजर आ रही तो ये तीनों पार्टियां नजर आ रही थी, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी और बसपा सुप्रीमो मायावती। इन तीनों पर ही सीबीआई का ये कुछ समझ में नहीं आ रहा। जैसा वैसे तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने गठबंधन वाले दिन उन्होंने 12 जनवरी को कहा था कि आज के बाद अब सीबीआई वगैरह, ईडी वगैरह ये सारे जो संस्थाएं हैं ये सक्रिय हो जाएगी और हम लोगों को एक एक को बेमतलब परेशान करने का काम करेगी। और बीजेपी को भी उन्होंने नसीहत देती की थी कि वो सार्वजनिक जो संस्थाएं हैं उनका गलत उपयोग नहीं करें। दरअसल इस मामले के अंदर रात को देर रात को पूरा हुआ, उसके बाद ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार के खिलाफ है वो धरना देना शुरू कर दिया। सारी रात वो सड़क के ऊपर रही रात भर और अभी भी उनका धरना है वो जारी है। लेकिन इस धरने के मामले को लेकर अलग अलग जो लीडर है उनकी प्रतिक्रिया सामने आई। ममता बनर्जी से भी कई नेताओं ने है वो बात की थी।
ममता बनर्जी से बात करने वालों में पहला नाम था बीएसपी सुप्रीमो मायावती का। मायावती जी ने फोन करके ममता बनर्जी को कहा कि बीजेपी है वो लोकतंत्र के लिए हानिकारक है, बीजेपी ने लोकतंत्र और संवैधानिक संस्थाओं का है वो गलत उपयोग कर रही है। बीजेपी जो कर रही है वो हम 2019 के आने वाले लोकसभा चुनाव में मिलकर बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंकेंगे और इन चीजों का बदला जरूर देश की जनता लेगी। उसके बाद अखिलेश यादव ने भी ट्वीट करके कहा कि ममता बनर्जी को डरने की जरूरत नहीं है, उनके धरने को हम पूरी तरीके से अपनी तरफ से समर्थन देते हैं, उनके ऊपर किए जा रहे असंवैधानिक प्रहारों को हम निंदा करते हैं। लालू प्रसाद यादव ने भी ट्वीट करते हुए कहा कि ये देखिए लोकतंत्र का नंगा नाच, बीजेपी के द्वारा लोकतंत्र का अपमान करते हुए अपनी सत्ता का दुरुपयोग करते हुए नंगा नाच है वो सीबीआई का नचवाया जा रहा है। तेजस्वी यादव ने भी इस मामले पर है वो कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि ममता बनर्जी को है वो डरने की जरूरत नहीं है, हम उनके साथ और समर्थन में खड़े हैं। बीजेपी चाहे कितना ही कुछ कर ले, विपक्ष मजबूत है और 2019 के आम चुनाव में बीजेपी को उखाड़ कर फेंक देंगे। एक एक इसी के साथ साथ एक और बयान सामने आया, वो थे पाटीदार नेता हार्दिक पटेल का भी। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि बीजेपी में अगर समझौता कर लेती ममता बनर्जी थी तो वो राजा हरिश्चंद्र से भी ज्यादा होती, क्योंकि इस मामले के जो मुख्य आरोपी है मुकुल रॉय वो बीजेपी के अंदर शामिल है और बीजेपी के सांसद है। तो ममता बनर्जी या पुलिस कमिश्नर के घर सीबीआई को जाने से पहले तो उनके घर पे छापा पड़ना चाहिए, लेकिन वो बीजेपी में चले गए हैं, इस वजह से उनके अब ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। दरअसल इस मामले में अभी भी सियासी है वो घमासान जारी है। कोलकाता पुलिस पूरी तरीके से कोलकाता के अंदर इमरजेंसी के हालात बने हुए हैं और सीबीआई अफसरों को अब तो छोड़ा जा चुका है, लेकिन सीबीआई ने भी इस मामले में कड़ा रुख अपनाते हुए इसे सुप्रीम कोर्ट में जाने की है वो बात कही है। सीबीआई के जो चीफ है उन्होंने कहा है कि हम इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे कि हमारे अधिकारियों के साथ है वो दुर्व्यवहार किया गया कोलकाता पुलिस के द्वारा। दरअसल आगे क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो हम आइए हम पूरी नजर रखेंगे इस घटनाक्रम पर। लेकिन अब तक ममता बनर्जी को लालू प्रसाद यादव, मायावती, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव, राहुल गांधी, तेजस्वी यादव जो पाटीदार नेता हार्दिक पटेल, जिग्नेश मेवाणी सहित पूरे विपक्ष के जो नेता है उन लोगों का है ममता बनर्जी को सहयोग मिल चुका है। बाकी नजर खबरों के लिए आप हमारे साथ अप टू डेट रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आप हमारे चैनल Ambedkarite People's Voice को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए और पाइए हर वीडियो की नोटिफिकेशन।